हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये उनतीस अगस्त से लेकर पाँच सितंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल लाइफ के लिए कार्ड्स हैं two of wands reverse and success. तो देखिए, सबसे पहली बात, दोनों ही फायर एनर्जीज़ के कार्ड्स हैं और फायर एनर्जी कहीं टैरो में एंथुजियाज्म की बात करती है, एक्साइटमेंट की बात करती है, बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली अपने गोल के लिए इनिशिएटिव्स और एक्शन लेने की बात करती है। और देखिए, कुछ ऐसी एनर्जीज़ हैं भी और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड कुछ इश्यूज़, कुछ मसले भी हैं, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड रिवर्स है। तो हो सकता है कि कुछ लोग बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली अपने गोल, अपने मकसद के लिए इनिशिएटिव्स, एक्शन लेना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए, सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप अंडर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन की वजह से कुछ इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से अगेन मैं कहूँगी कि आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं या उतना करेज, उतना बोल्डली चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं। और देखिए, टू ऑफ वॉन्ड्स के नीचे सक्सेस का कार्ड कहता है कि अगर आप ऐसी एनर्जीज़ में रहते हैं, यानी कि फायर एनर्जीज़ में रहते हैं, बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली चीज़ों को डील करते हैं, तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगा। और देखिए, जो भी लोग आपके आसपास हैं, हो सकता है उनका भी एक सपोर्ट आपके लिए इस वीक अवेलेबल हो। तो मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी चीज़ आपको आगे बढ़ने से रोक रही है, करेजियसली और बोल्डली अपने गोल के लिए इनिशिएटिव्स और एक्शन लेने के लिए रोक रही है, उसको ज़रूर आप इस वीक आइडेंटिफाई करें और उसको ज़रूर आप ओवरकम करें। और देखिए, ऐसा आप करेंगे तो बहुत कुछ आप पा सकते हैं। या मैं कह सकती हूँ कि जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, उसको डेफिनेटली आप अचीव कर सकते हैं। उसी से रिलेटेड डेफिनेटली आपको सक्सेस मिल सकती है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of pentacles reverse and integration. तो देखिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड टैरो में कहीं अकेलेपन की बात करता है, किसी लेवल पे रिजेक्शन की बात करता है। और देखिए ये एनर्जीज कैप्रिकॉन्स आपकी किसी चीज़ के लिए हो सकती हैं, यानी कि आप किसी चीज़ को मना कर रहे हैं, आप किसी चीज़ को रिजेक्ट कर रहे हैं। और कुछ कैप्रिकॉन्स के लिए ये एनर्जीज आपके एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की तरफ से हो सकती हैं, यानी कि किसी से आपको एक रिजेक्शन मिल रहा है और इसीलिए शायद देखिए एक अकेलापन भी आप महसूस कर रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि आपके लव्ड वन से उतना अटेंशन, उतना प्यार आपको नहीं मिल रहा है, या फिर जितना सपोर्ट, जितना कोऑपरेशन आप चाह रहे थे उतना आपको नहीं मिल रहा है और इसीलिए शायद कहीं किसी लेवल पे एक रिजेक्शन, एक अकेलापन भी आप महसूस कर सकते हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए इंटीग्रेशन का कार्ड कहता है कि इन्हीं सब चीज़ों को आप ठीक करना चाह रहे हैं या फिर इन्हीं सब चीज़ों के लिए एक बैलेंस भी आप लाना चाह रहे हैं। कोई भी दो ऑपोजिट चीज़ों को आप मिलाना चाह रहे हैं, किसी भी दो ऑपोजिट चीज़ों का अगेन मैं कहूँगी आप यूनियन चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए अगेन सबके लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ के लिए रिलेशनशिप हो सकता है जहाँ पे आप अपना और अपने पार्टनर का यूनियन चाह रहे हैं, कुछ के लिए किसी और रिलेशनशिप से रिलेटेड हो सकता है, या फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी चीज़ है जिसमें एक यूनियन आप चाह रहे हैं या फिर डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें आप ट्राई कर रहे हैं, जो भी मसले आपकी पर्सनल लाइफ में हैं उनको सॉल्व करने के लिए, उनको रिजॉल्व करने के लिए। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है कार्डिनल मून, और ये कार्ड कहता है be bold and make the first move. तो देखिए जो भी आप चाहते हैं कैप्रिकॉन्स, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि बहुत बोल्डली आप चीज़ों को डील करें और इनिशिएटिव्स लें। और देखिए यहाँ पे कार्ड्स भी शायद वही आपको बोल भी रहे हैं। टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स में मैंने आपको क्लियरली यही कहा था कि आपने बोल्डली you know आगे नेक्स्ट स्टेप्स लेने हैं अपने गोल, अपने मकसद के लिए। और यहाँ पे देखिए पर्सनल लाइफ के लिए भी इंटीग्रेशन का कार्ड कहता है कि आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को कंबाइन करके या फिर डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ट्राई कर रहे हैं अपने गोल, अपने मकसद को पाने के लिए। और देखिए वही आप लोगों के लिए गाइडेंस भी है। तो नटशेल में एक चीज़ जो इस वीक के लिए है वो है कि आपने करेजियसली और बोल्डली चीज़ों को डील करना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए लिब्रा साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट एंड टर्कोइज कलर्स आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। और जो दिन सिग्निफिकेंट रहेगा वो है फ्राइडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।